विश्व राजनीति में डिप्लोमेसी की वही जगह है जैसे इंडियन क्रिकेट टीम में राहुल द्रविड़ की। डिप्लोमेसी बहुत लंबी चलने वाली और भरोसे वाली एक्टिविटी है। आधुनिक समय में tea diplomacy, cricket diplomacy, cultural diplomacy, musical diplomacy काफी प्रचलित हैं। कोविड 19 के समय में भारत ने वैक्सीन डिप्लोमेसी का भी संतोषजनक उपयोग किया था। लेकिन दुनिया में सिर्फ भारत नहीं है जिसने सॉफ्ट डिप्लोमेसी में महारत हासिल की है। हमारा पड़ोसी देश चीन भी सॉफ्ट डिप्लोमेसी का उस्ताद है। हाल ही में आई एक खबर से चीन की डिप्लोमेसी को समझिए। दरअसल हाल ही में चीन ने panda संरक्षण को लेकर संयुक्त राज्य अमेरिका और स्पेन के दो चिड़ियाघरों के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए। चीन का भयंकर क्यूट दिखने वाला फेमस panda स्पेन के मैड्रिड चिड़ियाघर एक्वेरियम और अमेरिका के सैन डिएगो चिड़ियाघर जाएगा। चीन राष्ट्रों के साथ संबंध बनाने के लिए अपने भौगोलिक क्षेत्र के बहुत स्पेशल प्राणी panda का लाभ उठाता है। इसी को ही चीन की panda diplomacy कहा जाता है।